तो दोस्तों स्वागत है हमारे इस YouTube channel LearningSupport by Ejaz shaikh। हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि फील ए कनेक्शन का हम लोग यूज कहाँ करते हैं। तो अक्सर हम लोग ऐसा सेंटेंस बोला करते हैं कि हाँ मैं उसके तरफ khinche chale जाता हूँ। तो khinche chale जाना जहाँ सेंटेंस में हमको बोलना होगा वहाँ पे हम लोग फील ए कनेक्शन का यूज करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फील ए कनेक्शन का मतलब यानी सेंटेंस में अगर khinche chale जाना, किसी के तरफ khinche chale जाना अगर सेंटेंस में आए तो उस सेंटेंस में हमको फील ए कनेक्शन का यूज़ करना है। तो चलिए हम, आ, दो तीन एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो एग्जाम्पल नंबर वन देख लेते हैं। अगर मैं कहता हूँ, मैं अभी एक सिंपल सा सेंटेंस लेता हूँ कि मैं इसकी तरफ khinche chale जाता हूँ, मैं इसकी तरफ khinche chale जाता हूँ, मैं इसकी तरफ khinche chale जाता हूँ, चले जाता हूँ। तब देखिए इसमें अब क्या है कि khinche chale जाना इस सेंटेंस में भी आया। तो khinche chale जाना का यहाँ पे क्या करना है, हमको फील ए कनेक्शन का यूज़ करना है। आप देख सकते हैं ये प्रेजेंट का सेंटेंस है, तो इसमें हम क्या लगाएंगे कि, आ, मैं इसकी तरफ khinche chale जाता हूँ, तो मैं का आपका आई हो जाएगा, इसकी, आ, khinche chale जाना, I feel a connection, I feel a connection, I feel a connection इसकी तरफ, to it, I feel a connection to it, मैं इसकी तरफ khinche chale जाता हूँ। तो बहुत ही इजी है इस तरह के सेंटेंस को दोस्तों ट्रांसलेट करना। तो आप देख सकते हैं अगर यहाँ पे अगर वह होता तो यहाँ पे हम, अ, फील्स लगाते, तो आपको फील का पता होगा कि प्रेजेंट में फील या फील्स लगाते हैं, मतलब कि वो सिंपल का सेंटेंस हो तो। अ, फिर, अ, अगर मतलब कि मैं इसकी तरफ khinche chale जा रहा हूँ तो यहाँ पे फीलिंग हो जाता है, yes I, I am feeling a connection to it, ठीक है। तो इस तरह से आप सेंटेंस को ट्रांसलेट कर लेंगे। अगर ये पास्ट का सेंटेंस होगा तो उसमें फेल्ट हम लोग लगा लेंगे तो आपका इजीली ये ट्रांसलेट हो जाएगा। तो दूसरा एग्जांपल हम देख लेते हैं कि, अ, example number two, example number two यहाँ पे देखते हैं। तो अगर मैं एग्जांपल लेता हूँ कि लोग अपने अपनों के तरफ khinche chale जाते हैं, लोग अपनों के तरफ khinche chale जाते हैं, लोग अपनों के तरफ khinche chale जाते हैं, लोग अपनों के तरफ khinche chale जाते हैं। तो अक्सर हमें ऐसा सेंटेंस कहना होता है। तो देखिए इस तरह के सेंटेंस को हमको कैसे ट्रांसलेट करना है, तो इसके लिए हो जाएगा लोग के लिए कि, अ, पीपल, पीपल khinche chale जाते हैं, किसके तरफ, अपनों के तरफ। तो के तरफ khinche chale जाना, तो उसके लिए हम क्या लगाएंगे, people feel a connection, people feel a connection, people feel a connection to their dear one, मतलब अपनों के लिए, to their, to their dear one, है, ठीक है। तो इस तरह से आप इजीली किसी सेंटेंस को आप ट्रांसलेट कर सकेंगे। ओनली आपको क्या करना है, फील ए कनेक्शन का यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैं, मैं अभी मैंने आपको बताया था कि पास्ट का सेंटेंस है तो वहाँ पे क्या होगा, फेल्ट ए कनेक्शन हो जाएगा। ये चीज़ आपको याद रखना है। ये मैंने अब जस्ट यहाँ पे एक ट्रिक बताया है कि इस ट्रिक को यूज़ करके आप सेंटेंस को आप ट्रांसलेट कर सकेंगे। अगर मैं दूसरा एक और एग्जांपल अगर लेता हूँ सेंटेंस का, तो आप देख सकते हैं दूसरा सेंटेंस भी हम ले सकते हैं, पर ये उतना कॉम्प्लिकेटेड ये है नहीं। तो एग्जांपल आप अगर आप देख सकते हैं, सिर्फ आपको कुछ बेसिक्स आपको याद रखना होगा। अगर मैं कहता हूँ कि मैं उस लड़की के तरफ khinche चला गया, मैं उस मैं उस लड़की के तरफ khinche चला गया, मैं उस लड़की के तरफ khinche चला गया, khinche चला गया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पास्ट का सेंटेंस है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तो मैं के लिए आपका आई हो जाएगा, तो आई फेल्ट ए कनेक्शन, मतलब क्या है कि ये पास्ट का सेंटेंस है, I felt a connection, I felt a connection उस लड़की के लिए, for that girl, I felt a connection for that girl, मैं उस लड़की के लिए khinche चला गया। मतलब फील ए कनेक्शन मतलब कि कुछ ना कुछ उससे वास्ता है। अगर हम कहें khinche चले जाना या फिर कुछ अगर दूसरा हम कहें तो किसी से वास्ता होना, वास्ता होना, ठीक है। तो इस अगर इसी सेंटेंस को हम दूसरे वे में कहते हैं तो अगर मैं अगर कहता हूँ इसी सेंटेंस को कि आ, मेरा उस लड़की के साथ आ, कुछ ना कुछ वास्ता है, वास्ता में वास्ता है अगर सेंटेंस में आता है तो वहाँ पे भी हम लोग feel a connection, felt a connection का हम लोग यूज़ करके सेंटेंस को इजीली ट्रांसलेट कर सकेंगे। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, वास्ता होना ये भी हमने बताया है, तो दोनों का यूज ही। जनरली हम लोग khinche चले जाना के लिए हम लोग फील ए कनेक्शन का यूज़ करते हैं, वास्ता होना के लिए भी यूज कर सकते हैं, तो दोनों का मतलब एक ही है। तो आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। Thanks for watching this video.